हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नरेंद्र और NB creation में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, क्या आप बेरोजगार हैं या आपकी आमदनी कम है और कुछ एक्स्ट्रा अर्निंग करना चाहते हैं, या फिर आप एक स्टूडेंट हैं और अपने पढ़ाई के खर्चे खुद ही करना चाहते हैं, तो मेरे साथ वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी कमाई वाली ऐप के बारे में बताने वाला हूं जिससे आप अपने mobile से घर बैठे 20,000 से 35,000 रुपये महीने कमा सकते हैं, वो भी बिना किसी इन्वेस्टमेंट के। तो बस इसके लिए आपको चाहिए एक स्मार्टफोन और एक इंटरनेट कनेक्शन जो आपके पास पहले से ही है, क्यों है ना। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो से हेल्प मिले तो एक लाइक कर दीजिएगा। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आ जाना है अपने स्मार्टफोन के प्ले स्टोर में और वहां पर आपको सर्च करना है bank-sathi. तो इस तरह का जो ऐप आपके सामने दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है, इसको इंस्टॉल कर लेना अपने फ़ोन के अंदर। तो ऐप इंस्टॉल हो चुका है, अब इसे आप ओपन कर लीजिए। तो यहाँ पर बैनर के माध्यम से बताया जा रहा है कि आप किस तरह से इसमें अर्निंग कर सकते हैं। स्किप now पर क्लिक कर दीजिए। अब आपको सबसे पहले यहाँ पर लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए आपको एक मोबाइल नंबर एंटर करना है। वो मोबाइल नंबर आप यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर कर दीजिए। सेंड OTP पे आपको क्लिक कर देना है। आपके नंबर पर जो अभी आपने एंटर किया है इस पर एक OTP आएगा, वो OTP आपको यहाँ पर एंटर कर देना है, वेरीफाई कर देना है OTP को। इसके बाद कुछ इस तरह का विंडो ओपन होगा। यहाँ पर आपको एक रेफरल कोड जो स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है, स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा है, वो रेफरल कोड आपको यहाँ पर डालना है और उसके बाद अपडेट कोड पर क्लिक कर देना है। रेफरल कोड को डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया गया है, आप चाहें तो वहाँ से देखकर भी टाइप कर सकते हैं और उसके बाद अपडेट कोड पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको अपना 12 डिजिट का आधार नंबर एंटर कर देना है और वेरीफाई now पर क्लिक करना है। अब आधार से जो मोबाइल नंबर आपका लिंक है उस नंबर पर एक आधार की तरफ से OTP आएगा, वो OTP आपको यहाँ पर एंटर करके वेरीफाई OTP पर क्लिक कर देना है। देखिए OTP आ चुका है, एंटर कर दीजिएगा, वेरीफाई OTP कर दिया है। फिर ये आगे बढ़ते हैं। अब आपको यहाँ पर अपना KYC update करना है। आधार KYC हो गया, पैन KYC करना है। अब आपको यहाँ पर सिर्फ अपना पैन नंबर डालना है। Date of birth already pick कर लिया गया है आधार से। यहाँ पर अपना पैन नंबर डाल के सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपकी बैंक डिटेल्स आपसे पूछी जाएंगी, जिस बैंक में आपका जो पैसा है वो ट्रांसफ़र करना चाहते हैं वो डिटेल्स आपको यहाँ पर फिल कर देनी है। पेटीएम नंबर, आप यहाँ पर पेटीएम नंबर एंटर करके सबमिट डिटेल पर क्लिक कर दीजिएगा। आप चाहें तो ये सारी डिटेल बाद में भी फिल कर सकते हैं, जब आप अर्निंग कर चुके हों उसके बाद जब भी आप ट्रांसफ़र करना चाहें तब भी ये डिटेल्स चाहें तो अपडेट कर सकते हैं। इसके लिए फिर आपको नीचे की तरफ ऑप्शन दिख रहा है do it later, do it later वाले बटन पर क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ से फिर ये सारे स्टेप स्किप होकर सीधे आपका होम पेज पर आ जाएगा।
तो दोस्तों सक्सेसफुली लॉगिन हो जाने के बाद, आपका KYC update हो जाने के बाद ऐप का जो कुछ इंटरफेस है वो कुछ इस तरह का आपके सामने होम पेज ओपन हो जाएगा। अब जैसे ही आप देख रहा है तो ये welcome bonus, जब भी आप लॉगिन करेंगे तो आपको welcome bonus दिया जाता है 450 रुपये का, इसे आप रिडीम कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि आपको अर्निंग कैसे करनी है, जो कि इस वीडियो का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है। तो दोस्तों आपको बता देना चाहता हूँ, इस ऐप के थ्रू आप कोई भी फाइनेंशियल प्रोडक्ट सेल करते हैं। फाइनेंशियल प्रोडक्ट से मतलब है कि आप कोई भी बैंक अकाउंट, कोई भी लोन, Credit Card या कोई भी डीमेट अकाउंट अगर आप किसी को सेल करते हैं, आपके थ्रू सेल होता है, आपके एडवाइजरी के थ्रू, यानी आपने उन्हें एडवाइज़ किया और उन्होंने अकाउंट ओपन किया, तो पर सेल का, पर अकाउंट ओपनिंग का या पर Credit Card का आपको कमीशन होगा, जो कि फिक्स कमीशन है। और कमीशन कोई 150 रुपये नहीं है दोस्तों, 2-2 हज़ार, 2,500-2,500 रुपये कमीशन आपको इसमें मिलने वाला है। तो इजीली आप अच्छी खासी 20 से 25 हज़ार रुपये आराम से कमा सकते हैं, पढ़ाई के साथ साथ आप इस पर कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे करना है। नीचे की तरफ आ जाएंगे, यहाँ पर आप ऑप्शन देख पा रहे हैं सेल एंड अर्न। अब आपको क्या करना है, यहाँ काफ़ी सारे प्रोडक्ट जैसा कि मैंने अभी बताया, credit card, personal loan, bank account, demat account. अब यहाँ पर जैसे कि मान लीजिए आप किसी फ्रेंड या रिलेटिव को Credit Card ऑफर करते हैं या कोई पर्सनल लोन लेने के इंटरेस्टेड है, आप उन्हें पर्सनल लोन इस ऐप के थ्रू दिलाते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं पर्सनल लोन के लिए काफ़ी सारे ऐप्स यहाँ पर दिख रहे हैं। अगर आपके रिकमेंडेशन से कोई भी आपका फ्रेंड या कोई रिलेटिव आपके रिकमेंडेशन के बाद आपके लीड पर कोई लोन लेता है तो उसमें फ़िक्स आपको अर्न होगा 2.5%, यानी कि 1 लाख रुपए के लोन पे आपको 2,500 रुपये आपका कमीशन सेट हो जाएगा। इसी तरह से हर लोन ऐप का या हर प्रोडक्ट का आपको एक फ़िक्स कमीशन है, जो कि आपको यहाँ पहले से पता होगा। ये कोई 10, 20, 50 रुपये नहीं होगा, ये काफ़ी अच्छा हैंडसम अमाउंट है। आप देखिए बैंक अकाउंट अगर आप किसी का ओपन करवाते हैं तो आपको 550 रुपये एक्सिस बैंक के अकाउंट ओपनिंग पे मिलेगा। और इस तरह से आपके सारे जो कमीशन है वो आपको पहले से पता होगा कि कितना कमीशन आपको इस पर मिलने वाला है। इसी तरह से आप डीमेट अकाउंट खुलवा सकते हैं किसी दोस्त का, अगर कोई ट्रेडिंग शेयर मार्केट में ट्रेड करते हैं तो उनके लिए डीमेट अकाउंट भी आप ओपन करा सकते हैं। तो ये तो रही कि प्रोडक्ट आप कैसे सेल कर सकते हैं, किस तरह से आपको अर्निंग होनी है। अब ये हुआ, इसके बात करते हैं कि रेफ़र कैसे करना है, अर्न कैसे करना है। तो जैसे आप Credit Card को रेफ़र कर रहे हैं, आपने यहाँ पे किया एक्सिस बैंक का Credit Card, इस पर देख रहे हो आप 2200 रुपये का कमीशन। अगर आपके रिकमेंडेशन से कोई एक्सिस बैंक का कार्ड लेता है तो 2200 रुपये आपको मिलेगा, 2200 रुपये का कमीशन आपको मिलेगा। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, इसके बाद शेयर टू कस्टमर नीचे की तरफ आएंगे। अब शेयर now का ऑप्शन आपको दिख रहा है, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। अब किसी भी मीडियम से आप शेयर कर सकते हैं, मैसेज के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू या ईमेल के थ्रू। किसी को भी आपको जिसको शेयर करना चाहते हैं वो लिंक, तो आपको सिर्फ व्हाट्सएप से करना है तो व्हाट्सएप से, या किसी भी मीडियम से आप करना चाहते हैं शेयर कर देना है। आपके शेयर करने के बाद आपके इस लिंक पर क्लिक करके अगर वो अकाउंट ओपन करता है या Credit Card लेता है या लोन लेता है तो उसका कमीशन आपको मिल जाएगा। तो इस तरह से आप आप अर्निंग कर सकते हैं। अब ये तो रही प्राइमरी इनकम। सेकेंडरी इनकम की भी बात करता हूँ। यहाँ पर आप नीचे की तरफ आएंगे, नीचे की तरफ का ऑप्शन आपको मिल रहा है रेफरल का, तो रेफरल पे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। अब आपको पर रेफरल का क्या मिलने वाला है, अगर आप इस ऐप को किसी और रिलेटिव को या फ्रेंड को रेफ़र करते हैं कि वो भी उसे रेफ़र करके अर्न करे, तो यहाँ पर मान लीजिए आपने 10 लोगों को रेफ़र कर दिया और हर एक बंदे ने पहले महीने में 10-10 हज़ार रुपये कमाया, तो 10,000 का 10% यानी 1-1 हज़ार रुपये आपको पर रेफरल से मिल जाएगा। वो रेफरल बोनस आपका यहाँ पर दिखेगा, रेफरल अमाउंट आपकी रेफरल इनकम आपको यहाँ पर दिख जाएगी। तो आपका जो Ref code है वो यहाँ पर दिया गया है, आप किसी के साथ शेयर करना चाहते हैं तो इस कोड को शेयर कर सकते हैं। इस तरह से आप अपना रेफ़र करके भी अर्न कर सकते हैं। तो दोस्तों काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म है, बिना किसी इन्वेस्टमेंट के। अगर आप घर पर हैं, पढ़ाई करते हैं, पढ़ाई के साथ साथ कुछ नहीं करना, आपको बस शेयर करना है। कोई इंटरेस्टेड है Credit Card बनवाने के लिए, यहाँ से आपको शेयर कर देना है, यहाँ ये Credit Card आप यहाँ से बनवा सकते हो। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और एक बार ट्राई करके देखिएगा। अगर आपको हैंडसम प्रॉफिट मिलता है तो डेफिनेटली आप इसे कंटिन्यू करते रहेंगे, आप इसे अर्न करने का एक सोर्स बना सकते हैं। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।